बच्चा सोचने लग गया कि भाई ना तो मैं इतना निकृष्ट हूँ, मैं बहुतों में तो बहुत अच्छा हूँ, बहुतों में मैं बीच का हूँ, इतना तो निकृष्ट नहीं हूँ कि मुझे मृत्युदंड दिया जाए या मौत को दिया जाए। वो उलझन में पड़ गया कि पिताजी ने क्या बोल दिया, क्योंकि पहले के ऋषियों के वाक्य जो होते थे वो अमोघ होते थे। तो उसने अपने मित्रों से इधर उधर से बात की भी मेरे पिताजी ने मुझे मृत्यु को दिया है तो अब मैं क्या करूँ? उन्होंने कहा कि आपके पिताजी ने मृत्यु के दो अर्थ हैं, एक तो प्राणों का निकल जाना मृत्यु होता है, दूसरा मृत्यु नाम के आचार्य होते हैं। आचार्यों को क्या कहा गया? मृत्यु आचार्य, क्योंकि आचार्य से जो है ना शिष्य को मृत्यु के समान भय लगता है, क्योंकि वो उनको अनुशासन में लाता है, पढ़ाता है, लिखाता है, उनकी कमियों को दूर करता है, उनको डांटता है, डपटता है। जैसे कुम्हार जो होता है ना, घड़े को बनाने के लिए कितना ठोकता पीटता है, अंदर से एक हाथ भी रखता है और ऊपर से उसको गोल बनाने के लिए कितनी पिटाई करता है उसकी, पर अंदर क्या रहता है उसके एक कोमलता का हाथ रहता है, तो घड़ा टूटता नहीं है और गोल बन जाता है। ऐसे ही विद्यार्थी को बनाने के लिए हृदय में उसके प्रति हित की भावना रहती है, लेकिन बाहर से उसको सुधारने के लिए उसको डांटता रहता है, उसको दिखाता रहता है, उसको डराता रहता है। अरे बोले तेरे पिता ने तुझे आचार्य को दिया है, तू सबसे श्रेष्ठ मृत्यु नाम के एक आचार्य हैं, उनके पास चले जाओ। अब वो गए वहां पर, वहां गए तो उस घर में वो गए हुए थे कहीं बाहर। और पहले ये नियम होता था, जिस घर का मुखिया, जिस घर का आदमी घर से बाहर हो तो कोई भी उस घर में रह नहीं सकता है। तो उसने तीन दिन उनके घर के सामने जो है एक पेड़ था, वहां तीन दिन तपस्या की बैठ करके, ना खाया ना पिया ना जल लिया, बस ध्यान में बैठे रहे कि जब आचार्य आएंगे तभी उनसे शिक्षा ग्रहण करेंगे। आचार्य तीन दिन बाद आए, आचार्य जी को सारा वर्णन पता चला कि एक ब्राह्मण, एक छोटा सा बच्चा मेरी वजह से तीन दिन से भूखा है, प्यासा है, ये तो मुझे बहुत बड़ा पाप लगेगा। वो भी बहुत योग्य आचार्य थे। उन्होंने कहा कि मैं आपको तीन वर देता हूँ, इसके बदले में आप कोई भी तीन वरदान मांग लो मुझसे, जिससे कि मैं इसका प्रायश्चित कर सकूं। उन्होंने पहला वर क्या मांगा आचार्य से कि मेरा पहला वर तो यही है कि मेरे पिताजी अभी मेरे प्रति गुस्से में हैं, तो उनका गुस्सा शांत हो जाए, वो जैसे मुझसे पहले प्रीति करते थे वैसे मुझसे प्रीति करें, वैसे ही मेरे जाने के बाद मुझसे मिलें। बोले तथास्तु, ठीक है आपके पिताजी आप जाओगे तो आपको वैसे ही करेंगे। दूसरा उन्होंने वर मांगा कि स्वर्ग की प्राप्ति कैसे होगी। उन्होंने कहा कि ये तो बहुत गहरा प्रश्न है। बोले, नहीं, मुझे तो यही बताओ। तो स्वर्ग की प्राप्ति का रास्ता उन्होंने बताया, त्रिनीचा, त्रिनचिकेता अग्नि। इसका मतलब क्या है? हमें जो है, पहले तो बच्चा क्या होता है? ब्रह्मचारी के रूप में होता है। ब्रह्मचारी से वो किसमें जाता है? गृहस्थ में जाता है। गृहस्थ से किसमें जाता है? वानप्रस्थ में जाता है। वानप्रस्थ से किसमें जाता है? संन्यास में जाता है। पर आज कोई संन्यास में आता ही नहीं। बूढ़े लोग भी संन्यास में नहीं आते, वानप्रस्थ में नहीं आते। आज को पता है इस समाज का संतुलन क्यों बिगड़ा हुआ है? क्योंकि इस सोपान को किसी ने फॉलो नहीं किया, पालन नहीं किया। ये समाज को संतुलित करने के चार आश्रम बनाए थे। अब या तो आप सीधा ब्रह्मचारी से संन्यासी हो जाओ, ब्रह्मचारी से वानप्रस्थी हो जाओ, या ब्रह्मचारी से गृहस्थी हो जाओ। आज व्यक्ति गृहस्थ में चलाया गया तो गृहस्थ में ही है, वो वानप्रस्थ में आ ही नहीं रहा है, वो संन्यास में आ ही नहीं रहा है। अब बुज़ुर्ग लोग भी पूरा अपने घर में डट करके बैठे हुए हैं, तो समाज का संतुलन बिगड़ा हुआ है। पहले जैसे ही 25 की उम्र होती थी गृहस्थ में आ जाता था, जैसे ही 50 की उम्र होती थी वानप्रस्थ में आ जाता था, जैसे ही 75 साल की उम्र होती थी, पहले की उम्र बता रही हूँ, अब तो थोड़ी और कम कर लो, तो वो संन्यास में आ जाता था, घर छोड़ देता था, समाज के काम करता था, दूसरों को ज्ञान बांटता था। आज क्या हो रहा है? बूढ़ा भी पोते पोतियों में लगा हुआ है, पर पोतों में लगा हुआ है, घर को छोड़ ही नहीं रहा है, पेंशन भी आ रही है तो पैसे के ऊपर भी पूरा अपना कब्जा करके बैठा है, घर मकान के ऊपर भी पूरा कब्जा करके बैठा, तो संतुलन तो बिगड़ेगा ही। तो कोई सोचता ही नहीं है कि हमें ऊपर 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 जाना है, वहीं के वहीं गृहस्थ में ही लट्टम पट्टम होके उसी जंजाल में फंसे पड़े हैं। तो भाई आपको भी तो निकलना पड़ेगा ना। आप घर से मान लो ना निकलो, पर घर के मोह को तो छोड़ो, कुछ समाज के लिए तो समय निकालो। आप थोड़ा विचार करो मेरी इस बात पे, आज ये संतुलन क्यों बिगड़ा हुआ है? क्योंकि हम ऋषियों की बातों पे चल ही नहीं रहे। पचास के बाद तो इंसान को ये सोच लेना चाहिए कि मेरी आधी उम्र अब भोगों में चली गई, तो अब मुझे थोड़ा सा अध्यात्म की ओर चलना चाहिए। अब घर के मुझे थोड़े से जिम्मेदारियों को, थोड़े धन दौलत को, थोड़ी सी प्रॉपर्टी को और इन चीजों के प्रति मोह को थोड़ा कम करना चाहिए और थोड़ा सा मुझे अपनी आत्मा की उन्नति के लिए कदम बढ़ाने चाहिए। कौन सोचता है? नहीं सोच रहे हैं। ये एक गहरी समस्या है। तो आप घर में बैठ करके ही इस निर्लिप्त जीवन को जिए। हम ये नहीं कह रहे हैं कि चलो पहले का समाज ऐसा था कि आश्रम होते थे, वहाँ बढ़िया सम्मान होता था, वहाँ पर हमारी विद्या का उपयोग होता था।
इसलिए लोग घर छोड़ करके चले जाते थे। पर घर में भी तो अब जब आप पचास से ऊपर के हो गए हैं तो आप अपने स्वास्थ्य पे ध्यान दीजिए, आप अपनी अध्यात्म विद्या को बढ़ाने पर ध्यान दीजिए, आप योग को अच्छे से सीखिए और सिखाइए और अपने घर की जिम्मेदारियों को अपने बच्चों पर सौंपिए और थोड़ा सा अपने इस जीवन को, जो आपको मनुष्य का जीवन अनमोल मिला है, इस जीवन को थोड़ा सा अध्यात्म की ओर जा करके उन्नत बनाइए, थोड़ा सा सोचिए आप भी, क्योंकि जब जाएँगे ना इस दुनिया से, आपके नाती पोते बच्चे संतान पति पत्नी साथ में कोई नहीं जाने वाला, आपके अपने कर्म जाएँगे, आपके अपने विचार जाएँगे, आपके अपने सोच जाएगी। तो इस जीवन में आप पचास के बाद अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करके थोड़ा सा अपनी आत्मा के बारे में सोचिए, जो कि वेद भगवान कहता है, जो कि उपनिषदें कहती हैं कि अगर आपने इस जीवन में अपने आप को नहीं जाना, अगर आपने इस सारी दुनिया को, इस सारे ब्रह्मांड को, इस पिंड को बनाने वाले ईश्वर को नहीं पहचाना, तो आपने कुछ भी नहीं जाना। आपने इस जीवन को कोड़ी भाव, कोड़ी का भाव पता है ना, कुछ नहीं होता है, उस तरह से आपने भोगों में इस जीवन को खो दिया। तो सजग हो जाइए, उस ईश्वर की ओर बढ़िए, अपनी आत्मा की ओर बढ़िए, अपने चित्त को साधिए। अब ये आत्मा और परमात्मा ऐसे ही दिखेंगे नहीं आपको, जब तक हम अपने चित्त को नहीं साधेंगे। चित्त को साधने का मतलब क्या है? चित्त में से राग को दूर नहीं करेंगे, द्वेष को दूर नहीं करेंगे, मान सम्मान की इतनी भूख है ना, बस पूछो मत। आज के व्यक्तियों को मुझे मान नहीं मिला, सम्मान नहीं मिला, मुझे माला नहीं मिली, मुझे मंच नहीं मिला, मुझे माइक नहीं मिला, मुझे लोगों ने पूछा नहीं, यही सोच सोच करके सब कुछ होते हुए भी दुखी रहता है। बोलो है कि नहीं ऐसा? क्षण भर का मान नहीं मिला, क्षण भर का सम्मान नहीं मिला, क्षण भर का माइक नहीं मिला, क्षण भर की तुच्छ तुच्छ चीजों के लिए हम अपने मन को इतना विकृत कर लेते हैं कि फिर हम सद ही नहीं पाते। तो योग तो ये नहीं सिखाता। योग का मतलब तो समाधि भी है, योग का मतलब तो एकाग्रता भी है, योग का मतलब तो भोगों को छोड़ना भी है। ये भी तो एक भोग है, ये तो मान सम्मान की एक भूख भी तो एक भोग है, मंचमाला की भूख भी तो एक भोग है। पहले ये होता था मुझे नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए, अब मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, इसलिए हम दुखी हैं। आधे तो हम यूँ ही दुखी हैं। तो जो असली काम करने वाला होता है ना, जिसके अंदर असली सामाजिक सेवा की भावना होती है, वो मंच, माला, माइक, मान, इन माँ से जो है ना बहुत दूर होता है। माँ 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 माँ, मान, माला, माइक, मंच, इसी में उलझे हुए हमारे आधे योग शिक्षक तो।
कितने मुझे भी शिकायत करते हैं कि जी उस फलाने ने मैं वहाँ गया था, मुझे मंच पे भी नहीं बिठाया, मुझे तो माला भी नहीं पहनाई, मुझे तो माइक में एक मिनट भी बोलने को नहीं दिया, इसी में उलझे रहते हैं। क्या योग सीख रहे हैं हम फिर? सच है ना ये? तो अब हम एक दूसरे को ना देख करके आज ये प्रण ले लें कि ये चीजें हमारे उन्नति में बाधक हैं, इन्हें हमें छोड़ना है। इन चीजों से कुछ नहीं मिलने वाला। अगर आप सच में योग सीखते और सिखाते हैं तो वो ईश्वर जानता है, जिसकी फाइल, जिसके पास हमारी फाइल है, जिसके पास हमारा कर्मों का लेखा जोखा है, वो सब कुछ देखता है, सब कुछ जानता है। हमें किसी व्यक्ति विशेष को दिखाने की और अपने आप को प्रस्तुत करने की आवश्यकता नहीं है। हम जो कर रहे हैं, देखने वाले ने देख लिया, कर्म का फल देने वाले ने देख लिया, हमें वो दे देगा। इसलिए इस भूख को भी, इस इच्छा को भी, इस कामना को भी जितना जितना हम कम करते चले जाएंगे, उतना उतना हम अपने आध्यात्मिक जीवन में उन्नत होते चले जाएंगे। ये बिल्कुल सत्य है। सुनने में अच्छी लग रही है ना ये? जब सुनने मात्र से इतनी अच्छी लग रही है तो जब ये हम जीवन में ले लेंगे तो आपको पता है कितनी अच्छी लगेगी, इससे भी अच्छी लगेगी। आप एक बार इसको जी करके देखिए। चलिए एक छोटी सी प्रार्थना गाते हैं ना। जिस आदमी का सर झुके भगवान के आगे, जिस आदमी का सर झुके भगवान के आगे, सारी दुनिया झुकती है उस इंसान के आगे, जिस आदमी का सर झुके भगवान के। खुले आकाश में उड़ती पतंगे साथ में डोरी, खुले आकाश में उड़ती पतंगे साथ में डोरी, मगर क्या डर उसे जिसकी प्रभु के हाथ में डोरी, मगर क्या डर उसे जिसकी प्रभु के हाथ में। ताकत फीकी पड़ती है उस बलवान के आगे, जिस आदमी का सर झुके भगवान के आगे। बड़े से भी बड़ा संकट उसे फिसला नहीं सकता, बड़े से भी बड़ा संकट उसे फिसला।
मुसीबत के दिनों में वो कभी घबरा नहीं सकता। मुसीबत के दिनों में वो कभी घबरा नहीं सकता। उसको ठहरा पाओगे हर तूफ़ान के आगे। जिस आदमी का सर झुके भगवान के आगे। जिस आदमी का सर झुके भगवान, बसे वो देवता बनकर जमाने के ख्यालों में। बसे वो देवता बनकर जमाने के ख्यालों में। उसी के नाम की चर्चा अंधेरों में, उजालों में। उसी के नाम की चर्चा अंधेरों में, उजालों में। सूरज भी क्या चमकेगा उसकी शान के आगे, जिस आदमी का सर झुके भगवान के आगे, जिस आदमी का सर झुके भग आगे। मुसीबत के दिनों में वो कभी घबरा नहीं सकता। मुसीबत के दिनों में वो कभी घबरा नहीं सकता। तो हमारे जो इस पीठ के, इस धाम के जो गुरुजी हैं ना, दोनों महान गुरु, उन दोनों का सिर भगवान के आगे झुके हुए हैं, इसलिए वो किसी से घबराते नहीं, किसी से डरते नहीं और सूरज की तरह से आज पूरे संसार में चमक रहे हैं। तो उनसे हमें भी प्रेरणा लेनी चाहिए कि हमें भगवान के सामने झुकना है और अपने बड़ों के सामने भी झुकना है, क्योंकि घमंड से, ईगो से और सिर उठा करके चलने से कुछ नहीं मिलता है, केवल रावण जैसे सिर कटाना पड़ता है। इसका घमंड का तो एक यही परिणाम होता है। तो जैसे पेड़ फल पा करके झुक जाते हैं, ऐसे ही जिससे हमने ज्ञान प्राप्त किया है, जिससे हमने शिक्षा ग्रहण की है, जिससे हमने योग सीखा है, जिससे हमने अपने जीवन को बदला है, वो सब सम्मान के योग्य हैं। उनके सामने झुकने से हमारी विद्या हमारे अंदर ठहर जाती है। झुकने से छोटा नहीं होता है कोई, झुकने से क्या होता है, हम पात्र बन जाते हैं।
क्या बन जाते हैं? पात्र। उस पात्र में फिर कुछ भी डालो तो वो ठहर जाता है। अगर पात्र में छिद्र हो जाता है तो सब कुछ उसमें से बह जाता है। तो हृदय हमारा एक पात्र है। हृदय के अंदर ही विनम्रता रहती है, हृदय के अंदर ही श्रद्धा रहती है, हृदय के अंदर ही कृतज्ञता रहती है और हृदय के अंदर ही विनम्रता रहती है। अपने हृदय को इन गुणों से भरिए और अपने अंदर से गंदगी को निकालिए। अच्छा, एक छोटी सी कहानी सुनाती हूँ। एक बार एक महिला एक संत के पास गई और कहा, गुरुजी मैं जो हूँ ईश्वर को प्राप्त करना चाहती हूँ, आप मुझे ज्ञान दीजिए। गुरुजी ने कहा कि ठीक है, आप ऐसा कीजिए, कल मैं आपके घर भिक्षा लेने के लिए आता हूँ, आप जब मुझे भिक्षा देंगी तभी मैं आपको जो है परमात्मा को पाने का मार्ग बताऊंगा। उसने कहा, वो बहुत खुश हुई कि कल गुरुजी मेरे घर आने वाले हैं और मेरे हाथ का भोजन खाने वाले हैं। उसने सुबह तीन बजे से उठ करके ही तैयारियां शुरू कर दी, अपने घर का चौका सब धो दिया, पोत दिया और तरह तरह के व्यंजन बनाने शुरू कर दिए। थोड़ी देर बाद गुरुजी आते हैं और कहा, देवी भिक्षा दीजिए। अब देवी जी बड़ी खुश हुई कि गुरुजी ने तो जैसा कहा था वैसा ही हुआ। आइए आइए गुरुजी बैठिए। उन्होंने कहा कि नहीं, आप मुझे पहले भिक्षा दे दीजिए। उन्होंने कहा ठीक है गुरुजी, क्योंकि पहले के गुरुजन अपना पात्र साथ में लेकर के जाते थे और उसी में भिक्षा लेकर के आ जाते थे। तो उन्होंने अपना पात्र आगे बढ़ा दिया और जैसे ही उस महिला ने उस पात्र को पकड़ा तो उसने अपना नाक बंद कर लिया। ये क्या गुरुजी, इसमें गोबर, मल, मूत्र सब कुछ भरा हुआ है, इसमें मैं कैसे डालूं? उन्होंने कहा नहीं, इसी में डाल दो आप। गुरुजी इसमें मैं कैसे डालूं, कैसे खाओगे आप? अरे भाई आप इसी में डाल दो, मैंने कहा ना। उसने कहा नहीं नहीं गुरुजी, मैं इसमें नहीं डाल सकती हूँ। बोले जो आपको करना फिर आप करो। तो उस देवी जी ने उस पात्र को लिया, सारी गंदगी को डस्टबिन में डाला, उसको अच्छे से कई बार धोया, मांजा। जब उसकी पूरी बदबू खत्म हो गई तब उसमें उसने खीर, हलवा, पूड़ी जो भी व्यंजन बनाए थे वो सब डाल दिए और ला करके गुरुजी को पकड़ा दिए। गुरुजी ने लिया और चल पड़े। देवी जी देखे और देवी जी ने कहा कि महात्मा जी आप तो मुझे ब्रह्म का उपदेश देने वाले थे। बोले दे तो दिया। बोले कहाँ दिया, आप तो लेकर के चल दिए। बोले दे तो दिया आपने, दे तो दिया मैंने उपदेश आपको। बोले नहीं, मुझे तो कोई उपदेश नहीं दिया। बोले यही तो उपदेश था, जब आप एक गंदगी से भरे हुए पात्र में अमृत जैसी खीर हलवा नहीं डाल सकती तो आपके गंदगी से भरे हुए हृदय में मैं ब्रह्म जैसे अमृत का उपदेश कैसे दे सकता हूँ। तो पहले आप अपने हृदय के ईर्ष्या, द्वेष, मान, सम्मान, कठोर, ये सब चीजें जो है निकाल कर जब तक नहीं फेंकेंगे तो आपको परमात्मा का उपदेश कहाँ से लगेगा।
तो ये बिल्कुल गंभीरता, ये गहरा उपदेश था। आप इसको थोड़ा विचार करके देखिए। अगर हमारे अंदर से विकार दूर हो गए तो फिर बचा क्या? इस मनुष्य जीवन का उद्देश्य ही तो यही है कि अपने मन के विकारों को हम दूर करें, अपने आलस्य प्रमाद को हम दूर करें, अपनी बुराइयों को हम दूर करें और अपने भीतर हमेशा दूसरों को सुख देने की भावना हमेशा प्रेम से भरा हुआ हो और कर्तव्यों से भरा हुआ हो, ऐसा हमारा जीवन सदा सदा हुआ होना चाहिए। इससे हमें ही सुख मिलेगा, इससे हमें ही उन्नति मिलेगी, हमें ही परमात्मा मिलेगा, इससे हमें ही आनंद मिलेगा। इसलिए अपने आप को सुख देने के लिए इन गुणों को अपने भीतर भरिए, दूसरे तो अपने आप ही सुगंधित हो जाएंगे। आपका जीवन अगर अच्छा होगा तो आपके जीवन से आपके परिवार, आपका बच्चे, आपके अड़ोसी पड़ोसी, आपका समाज खूब सुंदर हो जाएगा। तो आपको पता है यहाँ की जो सरकार है पूज्य महाराज जी का सम्मान क्यों करती हैं? उनके तप के आगे झुकती हैं, उनके संगठन के आगे झुकती हैं। आपको पता भारत में कितना बड़ा संगठन है अपना पतंजलि योगपीठ का, जिसके सामने सरकारें भी नतमस्तक होती हैं। उनको पता है कि संगठन जिस दिन खड़ा हो गया ना, उस दिन सत्ता को परिवर्तित कर सकता है। तो नेपाल का संगठन इतना मजबूत बनाइए, इतना बड़ा बनाइए और इतना अच्छा बनाइए कि आप सत्ता परिवर्तन करने की क्षमता रखें। आप कर सकते हैं अपने राष्ट्र के लिए। आप खुद एक एक दस दस को जोड़िए, पचास पचास को जोड़िए, पूरे नेपाल को भीतर ही भीतर जोड़िए और अपने राष्ट्र को किस प्रकार से वो उन्नति की ओर चल सकता है, किस प्रकार से वो हमारा देश आर्थिक स्थिति में आगे बढ़ सकता है, ये भी हमें सोचना चाहिए और वो संगठन ही कर सकता है। मैंने थोड़ा सा आपको इशारा किया है कि चाहे तो संगठन की शक्ति क्या नहीं कर सकती देश में, सब कुछ कर सकती है। आप अपने संगठन को तो बढ़ाइए, वैसे तो बढ़ ही रहा है, प्रतिवर्ष बढ़ ही रहा है, बस इस संगठन को कम मत होने दीजिए, कमजोर मत होने दीजिए और अपनी संस्था के प्रति, अपने गुरु के प्रति, अपने धर्म के प्रति, अपने संस्कृति के प्रति इतना विश्वास रखिए कि आप इससे टस से मस ना हो सके। कोई आपको कितना भी परिवर्तित करना चाहे, आप अपने धर्म पर, अपनी संस्कृति पर, अपनी संस्था पर, अपने संगठन पर, अपने गुरु पर हमेशा विश्वास रखते हुए आगे बढ़ते जाइए। तो ये समय दूर नहीं है जिस दिन नेपाल राष्ट्र भी एक समृद्ध होगा, समर्थ होगा और फिर से वो एक स्वराष्ट्र होगा, जो हिंदू राष्ट्र होगा, बताओ अब हिंदू राष्ट्र को भी आप नेपाल में नहीं बचा सके। पहले ये था कि मात्र एक ही ऐसा हिंदू राष्ट्र कहलाने वाला देश है और वो नेपाल है। उसमें भी चंद लोगों ने लालच के कारण से, स्वार्थ के कारण से इस टैग को भी हटा दिया। तो आपको वापस अपने संगठन को बढ़ा करके उस चीज को दोबारा लाना है कि नेपाल फिर से हिंदू राष्ट्र घोषित हो सके। वो आप कर सकते हैं और वो किसके माध्यम से कर सकते हैं? योग के माध्यम से कर सकते हैं। तो योग में थोड़ा-थोड़ा पाँच दस मिनट ध्यान भी कीजिए और ध्यान के माध्यम से अपनी उन्नति और अपने भीतर संकल्प शक्ति से हमें अधिक से अधिक लोगों को जोड़ना है, अपने संगठन को बढ़ाना है, ये संकल्प आपको लेने हैं। और हमें अपने राष्ट्र के प्रति कैसी भावना रखनी चाहिए, ये हम प्रार्थना के माध्यम से एक भाव को आपके सामने प्रकट करना चाहती हूँ। मेरा साथ दीजिए, बोलिए, दया कर दान भक्ति का हमें परमात्मा देना, दया कर दान भक्ति का हमें परमात्मा देना, दया करना हमारी आत्मा में शुद्धता देना, हमारे ध्यान में आओ प्रभु आँखों में बस जाओ, हमारे ध्यान में आओ प्रभु आँखों में बस जाओ, अंधेरे दिल में आकर के प्रभु ज्योति जगा देना, अंधेरे दिल में आकर के परम ज्योति जगा देना, दया करना हमारी आत्मा में शुद्धता देना, वतन के वास्ते जीना, वतन के वास्ते मरना, वतन के वास्ते जीना, वतन के वा... वतन पर जा फिदा करना प्रभु हमको सिखा देना, वतन पर जा फिदा करना प्रभु हमको सिखा देना, दया करना हमारी आत्मा में शुद्धता देना, हमारा कर्म हो सेवा, हमारा धर्म हो सेवा, हमारा कर्म हो सेवा, हमारा धर्म हो सेवा, सदा ईमान हो सेवा, वो सेवक चर बना देना, सदा ईमान हो सेवा, वो सेवक चर बना देना, दया कर दान भक्ति का।
महात्मा देना, दया करना हमारी आत्मा में शुद्धता देना। बहा दो प्रेम की गंगा, दिलों में प्रेम का सागर। बहा दो प्रेम की गंगा, दिलों में प्रेम का सागर। हमें आपस में मिलजुल कर प्रभो रहना सिखा देना। हमें आपस में मिलजुल कर प्रभो रहना सिखा देना। दया करना हमारी आत्मा में शुद्धता देना। दया कर दान भक्ति का हमें परमात्मा देना। बोले सच्चिदानंद भगवान की, पशुपतिनाथ भगवान की, मर्यादा पुरुषोत्तम रामचंद्र की, योगी राज भगवान श्री कृष्ण की, पवन सुत हनुमान की, नेपाल आमा को हर हर महादेव।